जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to Bharatvarsh classes. प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा छः गणित पाठ्यपुस्तक में प्रश्नावली एक दशमलव दो को करेंगे, जो कि आपकी jcert गणित पाठ्यपुस्तक में है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं बच्चा। इस वीडियो में आपको प्रश्नावली एक दशमलव दो के सभी प्रश्न करवाए जाएंगे और बहुत ही आसान तरीके से करवाए जाएंगे। एक भी चीज़ आपको ऐसा नहीं होगा कि रटवाया जाएगा, आपको पेन कॉपी लेके बैठना है, एक एक चीज़ को नोट करना है। प्रश्नावली एक दशमलव दो का पहला प्रश्न है बच्चा, इन्हें आरोही क्रम में सजाइए। अब यहाँ पे प्रश्न है आरोही क्रम। आरोही क्रम क्या होता है? संख्याओं को बढ़ते क्रम में लिखना। जैसे हम लोग संख्याओं को लिखते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये संख्याओं का बढ़ता क्रम है। यानी सबसे पहले एक, उससे बड़ी संख्या दो, उससे बड़ी संख्या तीन, उससे बड़ी संख्या चार, इसे बोलते हैं आरोही क्रम या फिर बढ़ते क्रम में लिखना। यहाँ पे संख्याएं दे रखी है बत्तीस, बारह, छियासठ, तिरपन। आपको बताना है बच्चा इन चारों संख्याओं में सबसे छोटी संख्या कौन सी है। तो सबसे छोटी यहाँ पे संख्या है बारह, बिल्कुल सही। तो हमें सबसे पहले बारह को लिख लेना है, ठीक है, बारह को हमें लिख लेना है। अब आपके सामने तीन संख्याएं बचे, बत्तीस, छियासठ और तिरपन। बारह को हमने लिख लिया है। अब बताना है इन तीनों में से सबसे छोटी कौन सी है। बत्तीस, छियासठ और तिरपन में इन तीनों में सबसे छोटी है बत्तीस, तो हम लोग इसके बाद लिखेंगे बत्तीस। अब आपके सामने दो संख्याएं बची, छियासठ और तिरपन। तो बताइए इन दोनों में से छोटी कौन है? तिरपन, तो लिखेंगे तिरपन और अंतिम में लिख देंगे छियासठ। हो गया हमारा और आरोही क्रम, ठीक है। इसी प्रकार से हम दूसरा प्रश्न को करेंगे। दूसरा प्रश्न में है संख्याएं नौ सौ अड़तीस, चार सौ पच्चीस, आठ सौ चौहत्तर, छः सौ छिया, छः सौ सड़सठ। अब देखिए बच्चों, आपको इस प्रकार के प्रश्नों को आसानी से और जल्दी कैसे करेंगे। आपको सबसे पहले यहाँ पे पहला अंक देखना है। नौ सौ अड़तीस का पहला अंक है नौ, चार सौ पच्चीस का पहला अंक है चार, आठ सौ चौहत्तर का पहला अंक है आठ, छः सौ सड़सठ का पहला अंक है छः। तो इसमें से सबसे छोटा अंक कौन सा है? सबसे छोटा अंक है चार। तो सबसे पहले आएगा चार सौ पच्चीस। चार सौ पच्चीस के बाद उसके बाद कौन सा है अंक? छः, यानी छः सौ सड़सठ। फिर आठ, तो आठ सौ चौहत्तर, और फिर नौ, यानी नौ सौ अड़तीस। इस प्रकार आपको लिखना है। आपको पहले ही अंक से पता चल जाएगा कि कौन सी संख्याएं छोटी हैं, कौन सी संख्याएं बड़ी हैं।
ठीक है, तो ऐसे आपको लिख लेना है। सबसे पहले आएगा चार सौ पच्चीस, फिर छः सौ छः सौ सड़सठ, आठ सौ चौहत्तर, नौ सौ अड़तीस। तीसरा प्रश्न है, हमें सिर्फ पहले वाले अंक को देखना है। यदि पहला अंक समान होता है तो आप दो अंकों को ले लो। जैसे यहाँ पे है दो अंक यानी चार पाँच, दो चार, तीन, दो तीन और दो शून्य। यहाँ पे ऐसे पहला अंक यह है चार और ये सब तीनों में है दो, तो सबसे बड़ा इसमें यह है या सबसे अंतिम में आएगा। अब दूसरे अंक से तुलना करेंगे इन तीनों की, यहाँ है चार, यहाँ है तीन, यहाँ है शून्य। सबसे कम होता है शून्य यानी दो हज़ार पचास सबसे पहले, फिर तीन तो तेईस सौ, फिर चार, फिर चौबीस सौ और अंतिम में चार हज़ार पाँच सौ अंठावन। ऐसे बन जाएगा प्रश्न और यह प्रश्न बिल्कुल सही होगा, किसी भी प्रकार से यहाँ पे हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। प्रश्न संख्या चार यहाँ पे है बच्चा, उन्नीस हज़ार दो सौ पाँच, बाईस हज़ार नौ सौ इक्यावन, सड़सठ हज़ार नवासी और तिरसठ हज़ार तीन सौ चवालीस। मैंने क्या बताया कि आपको पहले अंक से तुलना करनी है, तो इसका पहला अंक है एक, यहाँ है दो, यहाँ है छः और यहाँ है छः, तो सबसे कम एक होता है तो यह संख्या पहले होगी उन्नीस हज़ार दो सौ पाँच, फिर दो होता है तो बाईस हज़ार नौ सौ इक्यावन। अब इसमें भी छः है, इसमें भी छः है, तो पहला अंक समान है। दूसरा अंक देखते हैं, इसमें सात, इसमें तीन, तीन छोटा है तो ये तीसरा में आएगा, चौथा में ये, यानी पहले होगा उन्नीस हज़ार दो सौ पाँच, बाईस हज़ार नौ सौ इक्यावन, फिर होगा तिरसठ हज़ार तीन सौ चवालीस और फिर यहाँ पे होगा सड़सठ हज़ार नवासी। ऐसे हमको कर लेना है बच्चा। तो ये थे आरोही क्रम से संबंधित प्रश्न। दूसरा प्रश्न है अवरोही क्रम में सजाइए। अवरोही क्रम क्या होता है? संख्याओं को घटते क्रम में लिखना, यानी बड़ी संख्या से छोटी संख्या तक पहुंचना है। ठीक है, जैसे आप उल्टा गिनती लिखते हो, सौ, निन्यानवे, अंठानवे, संतानवे, तो आप संख्याओं को घटते क्रम में लिखते हो। ठीक है, सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या, फिर उससे कम, फिर उससे कम, उससे कम। ठीक है, प्रश्न यहाँ पे है पहला अड़तालीस, छियासी, अड़तीस, तिरसठ। बताइए इन चारों में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? सबसे बड़ी संख्या है छियासी, तो इसे सबसे पहले लिख देंगे। अब छियासी यहाँ पे आपको देखना है कि छियासी हमने लिख दिया, उसके बाद तीन संख्याएं बची, अड़तालीस, अड़तीस, तिरसठ। इन तीनों में से सबसे बड़ी कौन सी है? तिरसठ है, तो तिरसठ को लिख देंगे। अब आपके सामने दो संख्याएं बची, अड़तालीस और अड़तीस, दोनों में से बड़ी कौन है? अड़तालीस, तो तीसरा में अड़तालीस लिख देंगे। अब आपके सामने एक ही संख्या बची, अड़तीस लिख देना है। तो इस प्रकार हमें संख्याओं को अवरोही क्रम में सजा लेना है। दूसरा प्रश्न यहाँ पे है 555, 545, 564, 543। तो हमें पहला अंक देखना है, पहला अंक सभी में समान है। दूसरा अंक यहाँ पे है पाँच चार छः चार, तो पाँच चार छः चार सबसे बड़ा देखना है हमें, तो सबसे बड़ा यहाँ पे छः है, यानी पाँच सौ चौंसठ सबसे पहले होगा, फिर पाँच सौ पचपन होगा, फिर पाँच सौ पैंतालीस और अंत में पाँच सौ तैंतालीस। तो इस प्रकार लिख लेना है पाँच सौ चौंसठ, दूसरा पाँच सौ पचपन, तीसरा पाँच सौ पैंतालीस, चौथा पाँच सौ तैंतालीस। तीसरा प्रश्न दे रखा है, हमें पहले अंक को देखना है। इसका पहला अंक चार, दो, सात और तीन, तो सबसे बड़ा कौन सा है? सात, सात हज़ार दो सौ इक्यावन पहले होगा, फिर चार, चार हज़ार दो सौ सत्तावन दूसरा, तीसरा तीन हज़ार बावन, चौथा दो हज़ार छः सौ बाईस। इस प्रकार हमें संख्याओं को लिख लेना है अवरोही क्रम में। चौथा प्रश्न यहाँ है चौदह हज़ार एक सौ अड़तीस, बीस हज़ार तीन सौ उन्नीस, अड़तीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर, इक्यानवे हज़ार आठ सौ चौंतीस। हमें पहले अंक से मिलाना है, तो पहला अंक यहाँ है आठ, यहाँ पे है एक, दो, तीन और नौ, तो सबसे बड़ा यही है नौ, नौ को लिख लेंगे, फिर तीन है तो ये लिख लेंगे, फिर दो, फिर एक। तो इस प्रकार हमें लिख लेना है इक्यानवे हज़ार आठ सौ चौंतीस, अड़तीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर, बीस हज़ार तीन सौ उन्नीस, चौदह हज़ार एक सौ अड़तीस। इस प्रकार हमने प्रश्न संख्या एक और दो को समाप्त किया। बढ़ते हैं प्रश्न संख्या तीन में। नीचे दिए गए अंकों से पांच अंकीय सबसे बड़ी एवं सबसे छोटी संख्या बनाइए। अंक है एक, छः, पाँच, तीन एवं चार। हमें पांच अंक बनाई है, यानी ऐसी संख्या बनानी है जिसमें पांच अंक पूरे पूरे हों। तो सबसे पहले हमें बड़ी बनानी है और सबसे छोटी, तो लिखेंगे बड़ी संख्या। अब बड़ी संख्या बनाने के लिए क्या करेंगे, आपको देखना है कि इन पांचों अंकों में से सबसे बड़ा अंक कौन सा है। सबसे बड़ा अंक है छः, फिर पाँच, फिर चार, फिर तीन, फिर एक। तो इसी प्रकार हमें लिख देना अंकों को छः, पाँच, चार, तीन, एक, यानी पैंसठ हज़ार चार सौ इकतीस सबसे बड़ी संख्या होगी। छोटी संख्या लिखने के लिए क्या करेंगे, इसी संख्या जो यहाँ हमने लिखा है इसी संख्या को उलट के लिख देंगे। क्या हो जाएगा, एक आगे हो जाएगा, तीन यहाँ हो जाएगा, चार यहाँ, पाँच और छः, यानी तेरह हज़ार चार सौ छप्पन छोटी संख्या हो गई। दूसरा प्रश्न यहाँ पे है दो शून्य पाँच शून्य तीन। तो सबसे पहले हमें लिखना है बड़ी संख्या। इस प्रश्न को ध्यान से समझिएगा, इस प्रश्न में कई बच्चों को डाउट हो सकता है। तो बड़ी संख्या में यहाँ लिखेंगे सबसे बड़ा कौन सा है, पाँच, फिर तीन, फिर दो, शून्य शून्य, यानी तिरपन हज़ार दो सौ।
छोटी संख्या लिखने के लिए अब हमें इस संख्या को उलट के नहीं लिखना है। क्यों नहीं लिखना है, इसका कारण भी इस बताता हूँ। क्योंकि देखिए यदि हम लोग इसके उलट के लिखेंगे तो क्या होगा, शून्य शून्य दो तीन पाँच, तो दो तीन पाँच आगे शून्य का कोई महत्व नहीं होता है। आप एक लिख दो और उसके साथ उसके आगे आप हज़ार शून्य लगा दो, वह एक ही पढ़ाएगा। शून्य का महत्व तभी होता है जब वह एक अपने से अधिक अंक के पीछे लगता है, यानी शून्य का महत्व तभी बढ़ता है जब वह संख्या के पीछे लगता है, आगे लगेगा तो कोई महत्व नहीं होता है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे शून्य से अधिक कौन है, दो, दो पहले लिखेंगे फिर शून्य लगाएंगे, यानी संख्या होगी दो शून्य शून्य तीन पाँच। यदि शून्य पहले लगा देंगे तो सिर्फ दो सौ पैंतीस होगी। हमें दो सौ पैंतीस नहीं लिखना है, हमें पाँच अंकीय बनाना है, पाँच अंकों की संख्या होनी चाहिए और इस संख्या में पाँच अंक हैं। बात समझ में आ गई। अगला प्रश्न है बच्चा एक पाँच शून्य दो नौ। तो सबसे पहले बड़ी संख्या लिखेंगे, बड़ी संख्या नौ पाँच दो एक शून्य हो जाएगा, यानी पंचानवे हज़ार दो सौ दस। छोटी संख्या लिखने के लिए हम लोग क्या करेंगे, शून्य को पहले नहीं लिखेंगे, यदि शून्य को पहले लिख देंगे तो चार ही अंक की हो जाएगी, हमें पाँच अंक की बनानी है, तो पहले एक लिखेंगे फिर शून्य लगाएंगे, यानी दस हज़ार दो सौ उनसठ छोटी संख्या होगी। लिख लेना है आपको बच्चा। प्रश्न संख्या चार है, बिना पुनरावृत्ति किए तीन चार पाँच एवं छः से चार अंकों की संभव सभी संख्याएं बनाइए। यानी हमें तीन चार पाँच एवं छः से मिलकर जितने भी अंक जितने भी संख्याएं बनेगी हमें बनाना है। तो देखिए इनसे पहले हम लोग साथ में लिख लेते हैं, तीन हज़ार चार सौ छप्पन एक हो जाएगा। बिना पुनरावृत्ति किए मतलब यहाँ पे अंक रिपीट नहीं होने चाहिए, यानी आप लोग तीन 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 ऐसे नहीं लिख सकते हो, इसमें एक अंक को एक ही बार लिखना है। तो एक संख्या यह हो गई, चार तीन पाँच छः, इन्हीं अंकों से हमें संख्याएं बनानी है। तो चार हज़ार तीन सौ छप्पन, पाँच हज़ार तीन सौ छियालीस, छः हज़ार तीन सौ पैंतालीस, पाँच हज़ार छः सौ चौंतीस, इस प्रकार हमें संख्याएं बना लेनी है। चार हज़ार पाँच सौ चौ, यहाँ पे है छः हज़ार पाँच सौ चौंतीस, तीन हज़ार छः सौ पैंतालीस, ठीक है। तो इस प्रकार हमने प्रश्नावली एक दशमलव दो के सारे प्रश्नों को किया। तो धन्यवाद बच्चा आप सभी को वीडियो देखने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, आपको कंटेंट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। भारतवर्ष Classes पर नए हो तो subscribe जरूर कीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।